हलो और वोलकम दोस्तों स्वागाद एक और नाए मज़दार वीडियो में हाला कि आज के वीडियो थोड़ा सा सीरियस टॉपिक के उपड़ है क्योंकि झना कीसे बच सकते हो बीना किसी बच जांके जलो यह वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि या leash मेंन शाओंस पिछले तो में जोगी वीडियो नहीं हो रह फिर सब्सक्राइबर नोक्ना का घंटा प्रेश करदो ता कि थोड़ा बहुत चांस रहे कि जबी में कोई न्यू वीडियो पोस्ट करूं जो की एक्चुली में इन्फरमेटिव और काफी सही होते है तो उसका जो नोटिफिकेशन है वह आप तक पहुंचे और यह जो वीडियो में बनाना वाला हो यह सभी के लिए बहुती इंटरेस् ही है तो उसमें PUBG Mobile का Tension Game Buddy Emulator इंस्टॉल रहेता ही है तो मेक्शूर के गाइस इस वीडियो को जिजना जिदा से ज्यादा हो सके शेयर करो ताकि और भी लोग और सभी लोग जान सके के एक्शुली में Tension Games क्या गलत कर रही है तो अब Tension Gaming Buddy Emulator के साथ प्रॉब्लेम क्या है तो बिसिकली जो नया अपडेट है 10.1 का अपडेट उसमें Christmas Update में Tension Gaming Buddy Emulator भी अपडेट किया गया एक नय स्टाइल में लाने के लिए कुछ नया हटके करने के लिए और Tension Game Buddy Emulator को आइसे क्रिडिट किया गया ताकि वो एक एप इंस्टालिंग मार्केट जैसे लगे Android Apps का मार्केट वो भी हमारे PC में जो की काफी अच्छा था उधर एक नया पेमेंड बटन भी एड किया गया ताकि हम लोग डाइड हमने एमुलेटर से ही पे कर सके और यह एमुलेटर एक माइना जो कि मैं आपको बाद में दिखा दूंगा यह जो क्वान है माइना है यह एक मैलवर है जो की इंप्लिमेंटेट किया गया है नए अपडेड में इस एमुलेटर के बिसिकली ऑल्मोस्ट हर एक पबजी प्लियर जो फोन में नहीं खेलता है यह वो अपने PC में खेलत जब़िए आप अपने ब्रावजर में कुछ सर्च करोगे या फिर कोई साइट कोलो के कोई शोशल मीडिया पेज़ कोलो के या पिर नेट बेंकिंग का एकांट भी कोलो कि उसका जो कुकी है यह जो वैयरस है ईसको किट्रेक करता है और आपका सारा डेटा चोड़ी कर लेत बाबार के समाने का ब्राउजर कोई यूज करता भी है नहीं पता लेकिन भी अगर आप यूज करते हो तो यह जो वाइरस है यह उसका ब्राउजर कुकी है कर लेगा और आपके सारे इंफर्मेशन डिटेल्स ले लेगा आप यह क्यों कि आपको शायद कुछ-कुछ एड्स द तो यह कोई खड़ब बात नहीं है कि यह के रिलेबेंट एड्स आपको दिखा रहा है ताकि इन लोगों का सेल बड़े या फिर इन लोगों का जैदा फाइदा हो तभी आप बोलो के तो यार यह जो हम एंड्रोइड यूज करते हैं यह तो गूगल भी करता है यह तो करना होते हैं नहीं यह सिर्व आपका डेटा चुड़ाएगा बलकि अपने किसी गलत काम में भी इंस्तेमाल कर सकता है ऐसा भी हो सकते हैं कि आपने एड्ट बेंकिंग का पासवर्ड डाला यूजरनेम डाला और यह भी इसके खाते में चला गया हो और यह भी हो सकता है के बाद में यह आपके डेटा का मिस्यूज भी कर सकता है और यह जो कॉइन हाइब माइनर भाइडस है यह सिंपली आपके PC सॉफट्वेर्स को भी करप्ट कर देता है मेरा खुद का जो टीम है जो कि यह गेमिंग मार्केट है PC का उसको करप्ट कर दिया उसके साथी साथ मेरा लास्ट फोर मंच से यूज कर रहो पबगी यार सभी खेलते हैं अल्मोस्ट एक इंडियन बंदा खेलता है और इंडिया में मोस्ट प्लेट गेम है लेकिन ऐसे में कर एमुलेटर में ऐसी कोई वाइडस या फिर मैलवार इंप्लीमेंट किया जा रहा है ताकि यूजर्स का देटा चोड़ी कर सके तो यह बहुत ही गलत बात है और ऐसा मैंने भी सोचा और मैंने पबजी टीम को मतलब टेंशन गेम्स को एक इमेल भेचा जिसका मुझे कोई भी रिप्लाई अभी थाग नहीं मिला जब मैंने हैकिंग से रिलेटेड कुछ मेल में बात्चित किया था यार यह लोग है कि या फिर मॉड्स खैला रहा है ज्यादा जो की गलत है तो उधर से मुझे रिप्लाई में ठैंक्यू भी आया था काफी सपोर्ट भी मिला था लेकिन इस बर जब वो लोग गलत कर रहा है और मैंने उन्हें कुछ मेल बना के भेजा तो मुझे कोई रिप् कर दिया यार अभी जान मुझ का आप अपने घर में थोड़ी ना कोई साफ पालोगा और वह भी बड़ा वाला है ना कॉंड़ा और अभी में यह क्या कहूँ पीसी में खेलता हो तो ब्लू स्टेक का यूज करता हो या पिर मॉमाइल में ही जादा था खेलता हो क्योंकि बाइर साने का कोई चांस भी है भी नहीं तो अगर आप प्रोफेशनल गेमर हो और सिर्फ पबजी खेलने के लिए अपका एक अलग से PC है और उसका इस्टमाल करते हो सिर्फ स्ट्रीमिंग के लिए तो यह शायद आपके लिए सही होगा ऐसे में आप यह सेमिलोटर को अप भी करता है तो यह बिल्कुल भी सही नहीं होगा कि इसे अपने PC में इंस्टॉल रगना मैंने इंटरनेट पे इसके बारे में सर्च किया कि यह जो प्रॉब्लेम मुझे हुई या फिर मेरे अंटी वाइरस ने डिटेक्ट किया कि यह यह वाइरस है तो क्या यह यह वाइरस और मैल्वर ने डिटेक्ट किया कि यह जो टेंस गेंग बड़ी एमूलाटर है जो में इमूलाटर है उसमें वाइरस नहीं है लेकिन उसके साथ ही जा जो अधरस फाइल आते है उनमें यह मैलवर इंपलिमेंट किया गया है तो आभी आप देख लो आपको क्या करन है और आप चाहो तो खुद पेंशन को मेल भेज सकते हो सिंपली गुगल प्ले स्टोर में जाके जो कंटेक्ट वीड डेवलपर का उप्शन है उधर जाके मेल कर सकते हो लेकिन चांस शायद नहीं है कि आपको कोई रिप्लाई आने वाला है और इस वीडियो में चाहे आप ल यूज करते हैं और परसनल कंप्यूटर है जिसमें बाकी का भी काम होता है तो उनके लिए बहुत ही खतरनाक सावित हो सकता है तो में चुर्ट को शेयर करो और एक और बात में शेयर करते ना चाहूंगा कि यार मैंने ये जो पेमिंट वाला बटन है इसे भी यूज किया थ तो जबी मैंने उदर क्लिक किया एक ब्राउजर विंडो खुला और उसके साथे साथ तुरंद मेरे एंडिवारस ने तीन-चार ऐसे नोटिफिकेशन आए कि यार उसने तीन-चार मैलवार को तुरंद ब्लॉक है इसका मतलब ये जो पेमिंट ऑप्शन भी है इस एमिलोट तो मेक्शिर अभी में जो स्क्रीन पे दिखाने वाला हूँ वह आप जरूर करें जो फाइल उसको आपको सिंप्ली करना है उसके बाद आपको सी ड्राइब में या पि जहां भी अपनी इंस्टॉल किया उसके प्रोग्राम डेटा में जाना है जाने के बाद आपको उसका जो फोल्डर मिलेगा पीसी एक बार रिस्टार्ट करके उस फोल्डर को आपको डिलीट कर जाना है जैसे कि अभी मैंने आपको स्क्रीन पे शोक कर रहा हूँ तो यह आपको जरूर करना है दाकि कंप्लीटली यह जो टेंसन बढ़ी है यह आपके पीसी से रिमूब हो पाए और मेरा काम था आपको यह बताना कि यह कितना खड़ावे तो यह मैंने बता दिया आपके उपर डिपेंड़े कि आप क्या करते हो चलो याद दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था मिलते है अगले वाले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए आपके लिए लीडियो में दोस्तों इस वीडियो में दोस्तों अगले वीडियों पाए